मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ ने गोरखपुर में जटाईयो संडरक्षन और प्रजनन केंद्र का उधगाटन किया है और यूपी के विकास पर प्रकाश जाला है उन्होंने कहा कि यूपी में हाईवे, रेलवे, मेट्रो और एयर कनेक्टिविटी में तेजी से सुधार हो रहा है और गोरखपुर में भी महतपूर पर योजनाय चल रही है जैसे खादका खाना, एम्स और बहतर सडको का निर्माड कारिकरिम के दौरान और क्या कुछ बोले योगे अधितनाथ आईए आपको सुनाते हैं सत्रा के पहले तो पेड़ काटे जाते थे लेकिन अब सत्रा के बाद अब बेड़ लगाए जा रहे हैं उनकी रक्सा हो रही है और उनको बचा करके हम नकेवल प्रकृति को बचा रहे हैं बलक्य अपनी वर्तमान बीडी को भी बचाने का काम कर रहे हैं क्योंकि अगर हर्याली नहीं रहेगी प्रकृति नहीं बचेगी तो मानोता के सामने संकट आएगा आज आप climate change देख रहे होंगे असमे बारी सोना मूसलाधार बारी सोना बादल फटने की घटना आगा से विजली गिरने की घटना जब बारी सोनी है पुरी भसल चक्री ही change करनी पड़ाई है एक climate change के दुस्प्रभाव है प्लास्टिक के कच्छडे को दूर करना प्लास्टिक नुक्त करना ये हमारे गोवन्स को भी नुक्सान करता है खेती को भी नुक्सान करता है प्रकृति को भी नुक्सान पहुचाता है प्रियावरियों को भी नुक्सान पहुचाता है लेकिन साथ साथ अधिक से दिक प्रेक्षार उपन करना आप पेड़ नकटे इसके लिए प्रदान मंत्री मोदी जी ने देश के अंदर बारा करोड गरीबों को फ्री में रसोई कैस के उजला यूजला की कनेक्शन दिलाए है हमने उप्तर प्रदेश में कहा कि जो एक करोड़ च्यासी लाग कनेक्शन दारे उप्तर प्रदेश में है इन सभी को हम धोली और प्रीबावली में फ्री में रसोई कैस के सिलेंडर उप्लब्द करवाएंगे अभी पीपावली आएगी फिरी में सिलिंडर उपलप्त करवाएंगे। और क्या कुछ बोले योगे अधितनात आईए आपको सुनाते हैं। नारी गरिमा और रक्सा के लिए अपने आपको बलदान किया था। तो वह बीर बलदानी कोई और नहीं था बलके गितरा जटायों थे। और गितरा जटायों के प्रती उनकी वर्तमान पीडी के प्रती। कृटकिता क्यापित करने के लिए हर्याली तीच पर हम सब केंपियर गंज के इस जंगल में इकत्र हुए है। मैं इस हौसर पर हर्याली तीच की पर्देश वापिज सब को बदाई देते है। आज के इस जटायू सक्रक्शण केंद्र पर नामैन की प्रती परती भी। दिरदे से गितरा ग्यापित करते हैं आप सब को बदाई देता हूं अपनी सुपका नहीं देता है। वहे इस मौके पर वनमंत्री डाक्टर अरुण कुमार सकसेना और सांसद रवी किशन शुकला ने भी कारिकरम को सम्भूतित किया इस दौरान रवी किशन ने अकलेश यादव के गोरकपुर तक के बुर्डोजर चलने वाले बयान पर अपने प्रितिकरिया दी और सपा मुख्या अकलेश यादव पर जम कर निशाना साधा और क्या कुछ बोले रवी किशन जरा आप भी सुनिये लेकिन कल अख्रेश यादव जी का बयान कि अगर उनकी सरकार आएगी अगर आई तो भाई दीन में सब लोग सपना देखेगा लेकिन सोच देखा कि अगर उनकी सरकार आएगी तो सारा बुल्डोजर गोरकपुर की तरफ कूच करेगा मानिय अखलेश यादव जी बताईए यहाँ पर गीता प्रेस है धर्म का सबसे बड़ी संस्था जहां अमारे धिंद्रों के धर्म की किताबे छप्ती हैं मानिय अखलेश यादव जी नात संप्रदा का सबसे बड़ा पीफ है गोरकपुर तो क्या आपका भुल्डोजर जो कूच करने की आपने बात की वो कहा जाने वारा गीता प्रेस पर गोरकश पीफ कर ये भी बताईएगा जरूर ये सोच ये मन्शा आपकी बहुती खतरनाक है खरी शादव जी इसलिए को जो महराजी आज पूरे भारत में नमबर वन मुख्यमंत्री है क्योंकि यहां हिंदू भी मुसल्मान भी जो वोट देता है जो नहीं सब सुरक्षित है कभी महराजी ने नहीं कहा ऐसी ऐसी बात है दो लाग से जादा मुसल्मान गोरकपुर में रहते हैं लेकिन ये सोच आप लोगन के भी सोचे के चाही काम मन्शावा जूट का जहर फैला के जो लोगोंने कर दिया उपार पार नाई हूँ जूट के हांट क कांडी जौन बार उपार बार हंडी ना चाड़ी हो लेकिन इस सोच के याद रखिया इस दिल में जरूर रखिया कि काहें इसन बयान आई का सोच पा कहीं हम लोग चूके तो नहीं चूकेंगे तो नहीं और एक बात से हम अपन बात के बिराम दे